So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। TATA POWER की अगर बात की जाए तो TATA POWER में काफ़ी अच्छे रिटर्न आज हमें देखने को मिल रहे हैं। 378.55 रुपीज़ के अराउंड अभी मार्केट में ट्रेड कर रहा है और रिटर्न्स की बात करें तो 4.80 रुपीज़ के अराउंड तक के रिटर्न आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। 1.28% के बिहाफ पर शेयर जो है अच्छे रिटर्न्स यहाँ पर देता हुआ नजर आ रहा है और हमें आगे उम्मीद है कि स्टॉक में ऐसी ही ग्रोथ देखने को मिल सकती है। शेयर में अगर आप देखो मॉर्निंग में अच्छे रिटर्न देखने को मिला, फिर उसके बाद थोड़ी बहुत गिरावट यहाँ पर आ गई। यहाँ पर आप देख सकते हो 9:15 से 9:25 तक, यानी 10 मिनट के अंदर अंदर ये 3 रुपये तक की ग्रोथ बता चुका था। फिर उसके बाद शेयर में जो गिरावट देखने को मिली है चार रुपये तीस पैसे के अराउंड तक की रही। 9:25 से लेके 12:35 तक यहाँ पर चार रुपये तीस पैसे शेयर गिर गया। फिर एक अच्छी तगड़ी ग्रोथ देखने को मिली। लगभग शेयर में अगर रिटर्न्स की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे रिटर्न्स देखने को मिल जाते हैं। छः रुपये पच्चीस पैसे के अराउंड अराउंड ये बढ़ गया था। फिर उसके बाद अगेन शेयर में गिरावट देखने को मिली। तो एक अपसाइड डाउन मोमेंटम्स स्टॉक में हमें देखने को यहाँ पर मिल रहे हैं। वही अगर बात करें तो पाँच, पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर तो 9 फरवरी से लेके अगर बात करी जाए 13 फरवरी तक की तो सैंतालीस रुपये के राउंड अराउंड स्टॉक गिर गया। फिर 13 फरवरी के बाद शेयर में तेईस रुपये सत्तर पैसे के अराउंड तक की ग्रोथ नजर आ गई। एक महीने में अगर आप देखो तो काफ़ी अपसाइड डाउन मोमेंटम रहे हैं। यहाँ पर 15 जनवरी से लेके अगर देखें 23 जनवरी तक बारह रुपये सत्तर पैसे शेयर में गिरावट रही। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे इकसठ रुपये के अराउंड अराउंड स्टॉक में एक तगड़ी ग्रोथ देखने को मिली। फिर यहाँ पर आप देख सकते हो पैंतालीस पैसे, पैंतालीस रुपये के अराउंड अराउंड स्टॉक में आप देखोगे तो एक गिरावट नजर आती है, फिर एक बढ़त नजर आती है। तो एक proper upside down momentum share में देखने को मिल रहा है। एक प्रॉपर अपसाइड डाउन मोमेंटम हमने स्टॉक में देखे हैं और हमें उम्मीद है कि यहाँ से एक सडन एक बड़ी रिकवरी यहाँ पर जल्द ही देखने को मिल सकती है। तो उसके लिए हम वेट करेंगे। तो यहाँ पर कई बड़ी न्यूज़ आ रही है। यहाँ पे आप देख सकते हो TATA POWER की, TATA POWER की ओर से एक पैक्ट साइन किया गया है टाटा कम्युनिकेशन के ऊपर। यहाँ पर आप देख सकते हो Tata power company subsidiary Tata power renewable energy limited. तो TATA POWER का जो सब्सिडरी कंपनी है Tata power renewable energy limited, उन्होंने यहाँ पर वेडनेसडे को एक अनाउंसमेंट की थी। उन्होंने यहाँ पर एक एग्रीमेंट साइन किया था, एक पैक्ट साइन किया था। किसके साथ? टाटा कम्युनिकेशन लिमिटेड के साथ। ये फैक्ट कितना है? 18.75 मेगावाट का। तो इस यहाँ पर बिल्कुल 18.75 megawatt AC group captive solar power plant के ऊपर ये काम करने वाले हैं। तो एक बड़ा पैक साइन किया गया, ठीक है। The project facilitated through a special स्पेशल पर्पस व्हीकल, जो यहाँ पर अगर देखें एसपीवी जो है स्पेशल पर्पस व्हीकल जिसे कहा जाता है, Newad Wind Farm Limited has acquire an estimated order value, जो ये ऑर्डर वैल्यू रहेगा यहाँ पर नाइवाड वाइंड फार्म लिमिटेड और जो एसपीवी है तो यहाँ पर ये रहेगा 105 करोड़ के राउंड तक का, जो यहाँ पर लोकेटेड है, यहाँ पर आप देख सकते हो आचे गांव में ये लोकेटेड है महाराष्ट्र के। The plant is projected to generate approximately 14 M U S power. तो यहाँ पर अगर देखिए 40 एम यू एस पावर यहाँ पर ये जनरेट करेगा और offsetting, offsetting more than 30,000 ton C O two emission annually. तो यहाँ पर 30,000 टन सी ओ टू यहाँ पर एमिशन होगा एनुअली, यहाँ पर बात की जा रही है। तो एक काफ़ी बड़े नंबर्स है, काफ़ी पॉजिटिव नंबर्स यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं और इसका सीधा सीधा पॉजिटिव इम्पैक्ट इस पर्टिकुलर शेयर के ऊपर पड़ा है और बिल्कुल यहाँ पर बैक टू बैक स्टॉक में एक अच्छी बढ़त देखने को मिल रही है। <coughs> सॉरी, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मॉर्गन स्टैनली की ओर से कुछ टारगेट अपग्रेड्स किए गए हैं, ठीक है। तो मॉर्गन स्टैनली का क्या कहना है आप यहाँ पर देख सकते हो। मॉर्गन स्टैनली ने कई बड़े फर्म्स में बड़े-बड़े टारगेट्स दिए गए, बी एच ई एल में भी उन्होंने टारगेट दिया और वही अगर देखें उन्होंने टारगेट यहाँ पर 220 के अराउंड तक का दिया, एन टी पी सी में उन्होंने 390 का दिया गया और वही अगर बात कर लें तो यहाँ पर कॉल पावर ग्रिड में उन्होंने दो सौ छियानवे का दिया है। बट TATA POWER की अगर बात करें तो TATA POWER में उन्होंने टारगेट प्राइस जो है तीन सौ आठ रुपये का दिया। तो एक बड़ी चीज़ है, अंडर वेट उन्होंने कहा है TATA POWER को और उनका अभी भी मानना है कि ये शेयर डाउन साइड की ओर आ सकता है, तो देखना होगा आगे क्या होता है। बट अभी के लिए तो आप देख सकते हो TATA POWER में एक अच्छी बढ़त देखने को यहाँ पर मिल रही है। करंट मार्केट में हम देख रहे हैं स्टॉक यहाँ पर अगर देखें अभी भी पाँच रुपये बीस पैसे के अच्छे रिटर्न्स दे रहा है। और जब पीएम सूर्योदय योजना जो रहा है तो उसमें एक बड़ा लीडर ये रहेगा, बड़ा लीडर ये रहने वाला है। Tata Power will be will be a leader supplier for PM rooftop solar scheme. तो यहाँ पर जो पीएम की रूफटॉप सोलार स्कीम है उसमें तो ये बिल्कुल लीडर रहेगा। तो यहाँ पर जो प्रवीर सिन्हा है, सीईओ है, उनकी ओर से एक बड़ा अनाउंसमेंट किया गया है, तो ये बड़ी चीज़ है। तो यहाँ पर इसका सीधा-सीधा और पॉजिटिव इम्पैक्ट तो शेयर के ऊपर पड़ने ही वाला है, तो इस चीज़ के ऊपर भी आप यहाँ पर फोकस रख सकते हो। बात करें अगर इसमें वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम किस तरीके से काम कर रहा है और किस तरीके से शेयर में आप देख सकते हो, तो यहाँ पर क्लियरली नंबर्स नज़र आते हैं। दो करोड़ के अराउंड तक का आज भी ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिलता है। हाई वॉल्यूम के साथ स्टॉक में बाइंग हो रही है। एस्टरडे की अगर बात करें तो एस्टरडे दो करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो हाई वॉल्यूम के साथ स्टॉक को बाय किया जा रहा है, हाई वॉल्यूम के साथ यहाँ पर खरीदारी हो रही है और आगे भी स्टॉक में आप पॉजिटिव रह सकते हो। आगे भी ऐसी ही खरीदारी हमें इस शेयर में देखने को मिल सकती है। वहीं अगर बात कर ले कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की, तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े क्या कहते हैं, यहाँ पर क्लियरली आप देखोगे तो हंड्रेड परसेंट लोग हैं जो स्टॉक में बाय करने के लिए कह रहे हैं, तो एक अच्छी चीज़ यहाँ पर हमें नज़र आ जाती है। तो हंड्रेड परसेंट लोगों की ओर से स्टॉक में बिल्कुल बाय करने के लिए यहाँ पर कहा जा रहा है, तो इसके ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो TATA POWER में जो वॉल्यूम है, कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े देख लिए, लेवल्स क्या कहते हैं, कल के लिए क्या किन पॉइंट्स को हमें यहाँ पर डिस्कस करना चाहिए, किन पॉइंट्स के ऊपर हमें फोकस करना चाहिए, तो उस चीज़ को लेकर भी हम यहाँ पर टाटा को देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो TATA POWER में पहले तो हम देखेंगे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर क्या लेवल्स हैं, किस तरीके से लेवल्स काम कर रहे हैं। तो कल जो ट्रेड लाइन हमने डिस्कस की थी उस ट्रेड लाइन को काफ़ी अच्छी तरीके से रिस्पेक्ट दे रहा है, काफ़ी अच्छी तरीके से ये शेयर आगे बढ़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो स्टॉक में काफ़ी अच्छे सपोर्ट रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो सपोर्ट नज़र आता है, फिर अगेन सपोर्ट नज़र आता है, फिर सपोर्ट लिया, फिर सपोर्ट लिया, तो यहाँ पर भी सपोर्ट लेने की कोशिश की है इसने और यहाँ पर भी वही चीज़ कर रहा है। तो मल्टीपल टाइम्स इस पर्टिकुलर रेंज पे इसने सपोर्ट लिया। और यस्टरडे अगर बात की जाए तो यहाँ पर तेरह तारीख तक की, तो तेरह तारीख को तो बिल्कुल यहाँ पर एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न बना। चौदह तारीख को यहाँ से इसने ब्रेक ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट के बाद इसने इस लेवल को ब्रेक किया, तो यही से हम पॉजिटिव हो गए थे कि लेवल ब्रेक हो गए हैं तो स्टॉक यहाँ से ऊपर की ओर जाएगा ही जाएगा। तो अभी के लिए अगर देखा जाए तो ये वाली ट्रेड लाइन भी इसके लिए काफ़ी हद तक आईएमपी रहेगी। <coughs> ये वाले जो लेवल है ये भी इसके लिए काफ़ी आईएमपी रहेंगे, क्योंकि आप देख सकते हो पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पर मैं आपको बता देता हूँ, तो एक सिमेट्र सॉरी यहाँ पर एक राइजिंग वेज टाइप चैनल बनाने की कोशिश कर रहा है शेयर, एक राइजिंग वेज टाइप चैनल बनाने की ये कोशिश कर रहा है। और इस राइजिंग वेज टाइप चैनल में या तो ऊपर की ओर के ब्रेकआउट मिलते हैं, तो ऊपर की ओर ये जो गैप पेंडिंग पड़ा है इस गैप को ये फील करेगा, या फिर यहाँ से एक फॉल बताएगा। तो वेट करो, गैप भी फील यहाँ पर हो सकता है। तो टाटा को लेकर तो हमने बात कर ली है, अब एक ऐसे शेयर के बारे में बात करते हैं जो यहाँ पर बोनस दे रहा है। ईस्टर्न लॉजिका इंफोवे लिमिटेड, चौदह सौ तीस रुपये का ये स्टॉक है, कंपनी की ओर से बोनस दिया जा रहा है फाइव टू वन का, और एक शेयर के ऊपर पाँच बोनस के शेयर्स आपको मिल जाएंगे। इक्कीस फरवरी दो हज़ार चौबीस से पहले बाय करना होगा, तभी आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। तो बिल्कुल सौ शेयर्स खरीदते हो तो पाँच सौ शेयर्स मिलेंगे, और यहाँ पर एक शेयर खरीदते हो तो पाँच बोनस के शेयर्स मिलेंगे। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ बातें हमने कर ली है इस पर्टिकुलर वीडियो में इन शेयर्स को लेकर। तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इनका एनालिसिस कर लेना, साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। Thank you.